नमस्कार दोस्तों, आपके अपने educational YouTube channel learn with Viswa में स्वागत है। तो आज दोस्तों हम ट्रिगोमेट्री फार्मूला जो है उसे याद करने का बहुत सारे ट्रिक देने जा रहे हैं। अभी जो टेबल बेस यह है इस पर ट्रिक बताऊंगा। इसके बाद इस टेबल ट्रिक के साथ साथ मैं ये भी जानूंगा कि अंगुलियों के आधार पर हम कैसे साइन, कॉस और टेन का फार्मूला याद रख सकते हैं। काफी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होगा दोस्तों, तो इसे शुरू से अंत तक अवश्य देखिए। तो चलो आज कुछ नया सीखें। तो मेरे प्यारे मित्रों, अभी हम यहाँ एक टेबल देख रहे हैं। टेबल में क्या है, ये डिग्री है, क्या zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree और नाइंटी डिग्री। और यहाँ क्या है, साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा। इसका मतलब क्या हुआ कि साइन थीटा जीरो डिग्री क्या होगा, sine theta thirty degree, sine theta पैंतालीस डिग्री, ये सब का मान हम लोग नाइन्टी डिग्री तक का मान निकालेंगे। और इसमें साइन, कॉस और टेन तीनों का मान रहेगा। और देखिए सेकंडों में केवल आपको जीरो, एक, दो, तीन, चार यानी जीरो, वन, टू, थ्री, फोर दिमाग में रखना है और आराम आराम से बनेगा। गौर फरमाइएगा दोस्तों, यहां हम लिखते हैं जीरो, यहां वन, यहां टू, यहां थ्री और यहां फोर। तो जीरो डिग्री से लेकर नाइन्टी डिग्री का हम निकालेंगे। यहां जीरो लिखेंगे, इसके बाद वन, टू, थ्री, फोर लिखेंगे। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। इसके बाद क्या करेंगे कि ये सबको डिवाइडेड बाई फोर कर देंगे। इस सबको बहुत ही इंटरेस्टिंग, सबको डिवाइडेड बाई फोर कर दीजिए, डिवाइडेड बाई फोर कर दीजिए और इसके साथ इन सभी को अंडर रूट में रख दीजिए दोस्तों, सभी को। यहां ज्यों आप इतना किए अब सब मान निकल गया। जब हम इसको करेंगे सॉल्व दोस्तों, स्क्वायर रूट जीरो का मतलब क्या होता है, जीरो ही होता है। और स्क्वायर रूट फोर का मतलब क्या होता है, टू होता है। तो जीरो में जब टू से हम भाग देंगे तो क्या होगा दोस्तों, जीरो होगा। तो साइन थीटा जीरो डिग्री का मान जीरो हुआ, ये आप समझ गए। इसके बाद इसको देखिए, स्क्वायर रूट वन का मतलब क्या होता है, वन, और स्क्वायर रूट फोर का मतलब टू, आ गया वन बाई टू। बस आपको याद क्या करना पड़ा दोस्तों, केवल वन टू थ्री फोर और डिवाइडेड बाई फोर और उसका सबका स्क्वायर रूट कर दिए। अब इसका क्या होगा दोस्तों, अंडर रूट टू का मतलब अंडर रूट टू और डिवाइडेड बाई क्या होगा, अंडर रूट फोर का मतलब two, under root two divided by two. इसको और क्या कहते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, अंडर रूट टू तो हो गया, under root two into under root two. ध्यान दीजिएगा, अंडर रूट टू और अंडर रूट टू यानी क्या अंडर रूट फोर हो गया। जब फोर हटेगा अंडर रूट से तो टू होगा, लेकिन इसका एक और वैल्यू देता है, बस निकल गया ये अंडर रूट टू से ये अंडर रूट टू कट गया, बचा क्या वन divided by under root two. तो या under root two by two या one divided by under root two, ये दोनों वैल्यू होता है और दोनों एक ही चीज है, दोनों का मान एक ही है दोस्तों। अब इसको बनाते हैं दोस्तों, तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, अंडर रूट थ्री का मान क्या होगा, अंडर रूट थ्री होगा, क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर है नहीं तो अंडर रूट थ्री हो गया। अंडर रूट फोर को क्या लिखते हैं, टू लिखते हैं, यानी चार का क्या होता है, दो दूनी के चार, तो दो हो गया। तो इसका मान क्या हुआ, under root three divided by two. और यहां देखिए ये फोर डिवाइडेड बाई फोर है तो कट गया, क्या हुआ, एक बचा। अंडर रूट वन का वैल्यू क्या होता है, वन ही होता है, तो यहां क्या हो गया, वन हो गया। बस अब साइन थीटा का जब मान जान गए, उसका जस्ट रिवर्स यानी अपोजिट किसका मान होता है, कॉस थीटा का मान होता है। जस्ट रिवर्स ध्यान दीजिएगा, ये पहले चला जाएगा और पहले वाला बाद में आ जाएगा। तो साइन नब्बे डिग्री का जो मान है वो कॉस जीरो डिग्री का मान हो जाएगा, तो क्या है, वन है, रिवर्स लिख देना है वन। वन के बाद क्या है, रूट थ्री बाई टू, और ये बीच में है एक दो एक दो, तो बीच में है वो बीच ही में रहेगा, दोनों तरफ से बीच में है, तो रिवर्स भी करेंगे तो यही आएगा। तो इसको रूट टू बाई टू या और, और क्या वन बाई रूट टू, दोनों में से एक लिख सकते हैं। तो कहने का मतलब साइन थीटा 45 डिग्री और कॉस थीटा 45 डिग्री का मान एक ही होता है, क्योंकि ये बीच में है। इसके बाद ये आएगा तो यहां वन बाई टू, यहां जो साइन जीरो डिग्री का मान है वो कॉस 90 डिग्री का हो जाएगा, यानी जीरो। तो यहां तक समझ गए दोस्तों। हम जब अंगुलियों पर आपको समझाएंगे तो और इंटरेस्टिंग होगा, उसे अवश्य देखिएगा। जस्ट इसके बाद मैं उसको आपको समझाऊंगा। अब देखिए हमें टेन थीटा का मान कैसे निकालना है, कि केवल आप साइन थीटा का मान जान गए तो कॉस टेन आराम आराम से निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि साइन का जस्ट रिवर्स कॉस होता है और टेन क्या होता है दोस्तों, तो sine divided by cos is equal to tan. तो साइन थीटा का मान जो है उसे कॉस थीटा के मान से जब डिवाइड करेंगे तो टेन थीटा का मान निकल जाएगा। अब आइए हम टेन थीटा का मान निकालते हैं। अब टेन जीरो डिग्री का मान करने के लिए क्या करेंगे, ये साइन और कॉस को डिवाइड कर देंगे, यानी जीरो डिवाइडेड बाई वन निकल जाएगा दोस्तों क्या, टेन का मान। तो जीरो को जब वन से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, जीरो। अब उसी तरह साइन और कॉस थर्टी डिग्री का मान को भी डिवाइड करेंगे तो टेन थर्टी डिग्री का मान आएगा। अब इसको इसको आपस में डिवाइड करेंगे क्या होगा, ये टू और ये टू कट गया, तो बचा क्या दोस्तों, वन बाई रूट थ्री। तो यहां क्या होगा, वन बाई रूट थ्री। अब इसमें क्या है दोस्तों, पैंतालीस डिग्री का मान दोनों का बराबर है, यानी साइन 45 डिग्री और कॉस 45 डिग्री का मान बराबर होता है, क्योंकि बीच में है और रिवर्स होने के बाद बीच का बीच ही में रह जाता है। जब एक ही मान दोनों का है तो क्या होगा, ये से इस पूरा कट जाएगा, तो बचेगा क्या, एक। अब इसमें इसमें क्या होगा दोस्तों, जब डिवाइड करेंगे तो ये टू और ये टू चला गया, तो बचा क्या, under root three by one. Under root three by one का मतलब क्या होता है, अंडर रूट थ्री।
और वन को जब जीरो से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, नॉट डिफाइंड, यानी डिफाइन नहीं कर सकते हम दोस्तों। तो यही हमारा कंसेप्ट है। और देखिए कितना इंटरेस्टिंग है। फिर मैं आपको एक बार बता दूं, बस आपको साइन थीटा का मान जानना है, इसके बाद जस्ट रिवर्स जो मान होगा वो कॉस थीटा का मान आ जाएगा। और साइन और कॉस थीटा के डिग्री वाइज मान को जब हम डिवाइड करेंगे तो हमारा जो मान प्राप्त होगा वो टेन थीटा का मान होगा दोस्तों। तो ये हुआ टेबल फॉर्मेट में जीरो वन टू थ्री फोर के अनुसार निकालने का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग विधि। और अब चलते हैं दोस्तों काफी इंटरेस्टिंग, जो कि उंगलियों पर हम कैसे साइन कॉस और टेन का मान निकालेंगे और काफी मजा आएगा, इस बात का ख्याल रखिएगा। तो चलिए हम इसे मिटाते हैं, आप इसको लिख लीजिए या फिर इसका स्क्रीनशॉट लीजिए दोस्तों। तो मेरे प्यारे मित्रों, अब हम ट्रिग्नोमेट्रिक को कैसे अंगुलियों पर याद रखेंगे, ध्यान दीजिएगा। यहां देखिए काफी इंटरेस्टिंग और बहुत ही मजेदार, बहुत ही मजेदार, बार बार कह रहा हूं ना, इस बात का ख्याल रखिए। और, और निश्चित मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि आपको यह क्लास कैसा लगा, औरों को शेयर कीजिएगा, बहुतों को लाभ मिले, उसमें आपका भी पुण्य होगा दोस्तों। तो चलिए इसको हम देखते हैं। यहाँ साइन थीटा है दोस्तों 90 degree, 60 degree, 45 degree, 30 degree, 0 degree. इसी तरह ये कॉस थीटा और ये टेन थीटा। देखिए हम याद कैसे करेंगे, इसका ट्रिक क्या है, इसका ट्रिक क्या है और इसका ट्रिक क्या है। पहले बस इसका ट्रिक याद कर लीजिए, सब ट्रिक याद हो गया। इसमें क्या होगा, फिंगर बिलो, फिर फिंगर एबव, और इसमें फिंगर बिलो और फिंगर एबव, यानी बिलो एबव, और इसमें क्या, ऊपर बिलो नीचे एबव। पहले बिलो आ रहा है तो इसमें भी बिलो, और इसके बाद एबव आ रहा है तो इसके बाद एबव। इतना ही कंसेप्ट है। हमको याद है कि साइन थीटा का हम मान कैसे निकालेंगे, under root finger below divided by two. तो ये जब जान गए तो अब सबका मान निकल जाएगा, बस अंगुली ध्यान में रखना है। तो जीरो डिग्री में क्या है, यहां जीरो डिग्री है, फिंगर बिलो डिवाइडेड बाई टू। तो फिंगर बिलो क्या है, अब जीरो के नीचे कोई फिंगर है नहीं, तो फिंगर बिलो क्या हुआ, जीरो हो गया, और डिवाइडेड बाई टू। जब जीरो के दो से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, जीरो, तो हमारा मान आ गया अंततः जीरो। अब sine thirty degree, sine thirty degree कहां, यहां है, फिंगर बिलो, इसके नीचे कितना फिंगर है, वन, और डिवाइडेड बाई टू। तो वन को जब अंडर रूट वन करेंगे तो वन ही होगा दोस्तों, और डिवाइडेड बाई टू, तो साइन थर्टी डिग्री का मान वन डिवाइडेड बाई टू। अब इसी तरह साइन फोर्टी फाइव डिग्री का मान दोस्तों क्या होगा, अब फोर्टी फाइव यहां है, ध्यान दीजिए, इसके बिलो कितना उंगली है, एक दो, तो अंडर रूट टू और डिवाइडेड बाई टू बन गया। नीचे जितना उंगली है वो अंडर रूट में और डिवाइडेड बाई टू, बस यही कंसेप्ट है। इसको और हम क्या लिखते हैं दोस्तों, वन बाई अंडर रूट टू। कैसे निकालते हैं वो आपको हम बताए थे, फिर यहां बता रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, under root two divided by two है, ध्यान दीजिए। इसको और क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट टू और divided by under root two into under root two. क्यों? क्योंकि under root two under root two under root four हो गया, अंडर रूट फोर का मान क्या होता है, टू होता है। तो ये टू से ये टू गया, क्या ऊपर वन नीचे अंडर रूट टू, ऊपर वन नीचे अंडर रूट टू, यही होगा दोस्तों। अब आप समझ गए।
अब साइन 60 डिग्री, 60 डिग्री यहाँ है, कितना बिलो अंगुली है, 1 2 3, तो 3, तो अंडर रूट 3, ध्यान दीजिए अंडर रूट 3 और डिवाइडेड बाई 2, यही हमारा आंसर हुआ दोस्तों। अब साइन 90 डिग्री का मान क्या होगा, फिंगर बिलो, तो बिलो कितना फिंगर है, 1 2 3 4, 4 फिंगर, तो अंडर रूट 4 यही होगा ना, अंडर रूट 4, तो अंडर रूट 4 का मान क्या होता है दोस्तों, 2 होता है, ध्यान रखिएगा 2, और डिवाइडेड बाई क्या हुआ 2, ये 2 और 2 डिवाइड हो गया, बचा क्या 1, तो sine 90 degree equal to 1। तो टेबल में हम क्या बताएं, इसका रिवर्स कॉस थीटा का मान होता है, यहाँ 0 डिग्री का मान क्या है 0, तो यह इसका 90 डिग्री का मान 0 होगा। लेकिन चलिए हम फिंगर ट्रिक के आधार पर इसको भी सॉल्व करते हैं। अब कॉस 0 डिग्री का मान क्या है दोस्तों, तो finger above divided by 2, ध्यान दीजिएगा आप फिंगर एबव चलेंगे तो एबव 0 डिग्री के एबव कितना फिंगर है, 1 2 3 4, तो यहाँ 4, तो under root 4 divided under root 4 का मान क्या होता है 2 और डिवाइडेड बाई 2, मान क्या हुआ 1, 1, वही 1, ये वाला 1, साइन 90 डिग्री का मान जो होता है वो कॉस 0 डिग्री का मान होता है, जस्ट रिवर्स होता है बस। तो ये समझ गए। Cos 30 degree, cos 30 degree यहाँ है दोस्तों, फिंगर एबव, कितना फिंगर एबव में 1 2 3, अंडर रूट 3 और डिवाइडेड बाई 2, बस यही ट्रिक, कितना आसान से बन रहा है, कितना जल्दी बन रहा है, इस बात का ख्याल रखिएगा। अब देखिए 60 डिग्री वाला मान यहाँ 30 डिग्री में आ गया। अब cos 45 degree, cos 45 degree और sin 45 डिग्री का मान एक ही होता है क्योंकि बीच में है, और रिवर्स जब करेंगे तो बीच वाला बीच ही में रहेगा, इसलिए cos और sin 45 डिग्री का मान एक ही होता है। तो क्या होगा दोस्तों, under root two divided by two, यही इसका वैल्यू हुआ दोस्तों। इसको और क्या लिख सकते हैं, आपको बताए थे अभी 1 डिवाइडेड बाई रूट टू, अभी आपको यहाँ सॉल्व करके बताए हैं साइन 45 डिग्री का जब बता रहे थे तो, तो ये भी समझ गए दोस्तों। अब कॉस 60 डिग्री का मान क्या होगा, 60 डिग्री कहाँ है, यहाँ है, और फिंगर एबव, और इसके ऊपर कितना फिंगर है दोस्तों, एक, तो 1 डिवाइडेड बाई 2, तो अंडर रूट 1 का मान 1 ही होता है, इसलिए 1 बाई 2। अब कॉस 90 डिग्री, तो क्या बताएं, कॉस 90 डिग्री और साइन 0 डिग्री का मान एक ही होगा क्योंकि रिवर्स होता है, लेकिन आप यहां निकाल कर बनाइए क्या होगा, फिंगर एबव, तो 90 डिग्री के एबव कितना फिंगर है, 0, कोई फिंगर नहीं है, तो यहाँ 0 हो जाएगा और डिवाइडेड बाई 2, तो 0 को जब 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, 0 होगा, तो हमारा 90 डिग्री का मान 0 आ गया दोस्तों। तो आप सब समझ गए होंगे दोस्तों। अब ये क्या है, finger a below finger above, माने ये बिलो था और एबव है, और इसका मतलब बिलो को जब एबव से डिवाइड करेंगे वही मान होगा, लेकिन यहाँ कुछ ऐसा नहीं करना है क्योंकि फिंगर ट्रिक है ना दोस्तों, तो फिंगर पर ही सॉल्व करेंगे। तो बस यही याद रखना है कि इसमें क्या होगा टेन थीटा में, कि टेन थीटा का जो वैल्यू होगा उसका जो ट्रिक है finger under root finger above divided by under root finger below, बस यही कंसेप्ट। तो चलिए टेन जीरो डिग्री निकाल लीजिए, काफी इंटरेस्टिंग।
जीरो डिग्री में क्या फिंगर बिलो जीरो है, तो यहाँ zero divided by finger above कितना है वन टू थ्री फोर, तो अंडर रूट फोर, क्योंकि अंडर रूट फिंगर एबव है तो अंडर रूट फोर का मतलब क्या होता है टू होता है। तो जब जीरो को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, जीरो, तो हमारा टेन जीरो डिग्री का मान जीरो हो गया। ऐसे भी sine zero degree divided by cos zero degree equal to tan zero degree, तो इसका मान जीरो है डिवाइडेड बाई वन, तो क्या होगा जीरो। अगर जीरो को किसी भी संख्या से हम डिवाइड करते हैं तो उसका मान जीरो ही होता है, तो यह आ गया। तो टेन थर्टी डिग्री का मान क्या होगा दोस्तों, यहाँ टेन थर्टी डिग्री यहाँ है, ध्यान दीजिए, कह रहा है कि फिंगर बिलो, बिलो में कितना फिंगर है वन, तो अंडर रूट वन, तो अंडर रूट वन का मतलब क्या होता है वन ही होता है, और divided by under root finger above, तो अंडर रूट फिंगर एबव क्या है वन टू थ्री, तो अंडर रूट थ्री, तो tan thirty degree one divide by under root three. और इसका भी ट्रिक बताए हैं कि साइन थर्टी डिग्री और कॉस थर्टी डिग्री को डिवाइड करेंगे तो टेन थर्टी डिग्री निकलेगा, तो one by two divided by under root three by two करेंगे तो one by under root three आएगा, ऐसे भी कंफर्म है। अब आइए टेन फोर्टी फाइव डिग्री, तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री यहाँ बीच में है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, फिंगर बिलो कितना है वन टू टू, और फिंगर एबव कितना है वन टू, यानी यानी अंडर रूट टू और divided by under root two दोनों कट गया दोस्तों, तो क्या हुआ वन। तो टेन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होगा वन होगा, और वन क्यों होगा क्योंकि sine forty five degree divided by cos forty five degree equal to tan forty five degree, तो साइन पैंतालीस डिग्री का मान one by under two, cos पैंतालीस डिग्री का मान under one by under root two, तो दोनों को जब डिवाइड करेंगे आपस में तो एक ही ना आएगा, क्योंकि ये तो दोनों का मान बराबर है। समझ गए दोस्तों। अब चलिए टेन सिक्सटी डिग्री का मान, और हमको पूर्ण विश्वास है कि आप तो अब आराम से निकाल लेंगे, लेकिन चलिए इसके बाद भी मैं आपको बताता हूं। तो साइन सिक्सटी डिग्री यानी आपको सिक्सटी कहां दिखाई दे रहा है यहां, तो सिक्सटी डिग्री के नीचे कितने फिंगर्स है वन टू थ्री, तो अंडर रूट थ्री और divided by finger above under root one, under root one का मान क्या होता है वन ही होता है। अब अंडर रूट थ्री को वन से डिवाइड करिएगा तो क्या होगा अंडर रूट थ्री होगा, तो इसका मान अंडर रूट थ्री हो गया। अब क्या बचा दोस्तों टेन नाइनटी डिग्री, तो टेन नाइनटी डिग्री का मान क्या होगा ध्यान दीजिए, under root finger below, under root finger below यानी इसके नीचे कितना फिंगर है वन टू थ्री फोर, तो under root four, under root four का मान क्या होता है टू होता है, ध्यान दीजिएगा, और divided by under root finger above, under root finger above क्या है कोई नहीं, एक भी फिंगर नहीं है, तो एक भी फिंगर नहीं है इसका मतलब क्या है जीरो, तो अंडर रूट जीरो, तो अंडर रूट जीरो का मान जीरो। तो जब किसी भी संख्या को जीरो से डिवाइड करते हैं तो नॉट डिफाइंड, कुछ हम डिफाइन नहीं कर सकते, तो हमारा आंसर एनडी not defined होगा दोस्तों। तो दोस्तों आप इसे लिख लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब आप पूरी तरह से ट्रिग्नोमेट्री का ट्रिक समझ चुके होंगे, क्योंकि काफी इंटरेस्टिंग होता है दोस्तों। अब याद रहना कि आप तो जिंदगी भर नहीं भूलिएगा और आप दूसरों को आप बताइएगा। तो दोस्तों आज का क्लास आपको कैसा लगा तो निश्चित मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, और ध्यान रहे कि वीडियो बहुत ही परिश्रम से बनता है तो इसे व्यर्थ न जाने देंगे दोस्तों। निश्चित औरों को शेयर कीजिएगा। ये मेरा शौक है, मेरा हुनर है और मैं इसे बहुतों तक पहुंचाना चाहता हूं और अपने नॉलेज को एक प्लेटफॉर्म देना चाहता हूं दोस्तों। तो आज का क्लास मैं यही समाप्त करता हूं, फिर मिलता हूं अगले क्लास में नए उमंग और जोश के साथ। तो पढ़िए, भविष्य गढ़िए। जय हिंद।